Hello students, welcome to my channel geography with Usha ma'am. बहुत सारे बच्चों के कन्फ्यूज़न था कि जो एग्ज़ाम का जो आपका पैटर्न है वो किस टाइप का है। जैसे पहले अपना स्टार्टिंग से चलता आ रहा है कि जैसे दस क्वेश्चन होते थे, उसमें से कोई भी यूनिट वाइज अपने चार यूनिट होती हैं सभी में लगभग, तो चारों यूनिट में से दो दो क्वेश्चन आते थे, प्रत्येक में से एक एक करना होता था। तो किस टाइप का है या फिर कोरोना की वजह से पीछे आया था पैटर्न, वो ज़्यादा अच्छा लग रहा था क्योंकि उसमें आप दो यूनिट से ही कंप्लीट कर जाते थे, क्योंकि उसमें आप क्या रखा था कि कोई भी दस क्वेश्चन में से पाँच करने होते थे आपको, तो वो दो यूनिट में भी आ जाते थे सारे, चार यूनिट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी स्टूडेंट्स को, दो में ही कर जाते थे। तो आज इसी के ऊपर थोड़ी चर्चा करेंगे। और ये एक बात देखो कि दो या तीन मिनट की वीडियो होगी ये पूरी, एक तो आधी अधूरी जानकारी बहुत खतरनाक होती है, कई बच्चे थोड़ा सा देखेंगे या स्किप कर देते हैं आगे पीछे, उसी में वो चला जाता है जो बताते हैं, जैसे ये सी बी यू की है या फिर एम डी यू से है, के यू से, बहुत सारे स्टूडेंट देखते हैं और फिर आप वो बोलते हैं कि हाँ उस मैडम ने तो ये ये बताया था कि ये होगा, कि ज़रूरी नहीं कि आपकी यूनिवर्सिटी में हो या ना हो, तो ये प्रॉपर देखा करो कि कौन सी यूनिवर्सिटी की बात चल रही है और कौन से में क्या है। तो दो तीन मिनट की वीडियो होती है तो उसको पूरा बिना स्किप करके देख लिया करो कि जानकारी पूरी मिल जाए कम से कम। तो ये बात कर रही हूँ मैं अपने जो सी बी यू है ना, सी बी यू, बाकी देखो एटी परसेंट तो लगभग सेम ही होता है, के यू है आपकी, एम डी यू है या फिर आपकी सी डी एल यू है। तो आप लोग कन्फर्म कर लो अपने टीचर से कि आपका जो पैटर्न है वो किस टाइप का है, क्योंकि बच्चे बहुत सारे बच्चे ये था कि पहले तो कोरोना की वजह से था, अभी पीछे पैटर्न सेम हो गया था कि कोई भी आप दस क्वेश्चन है उसमें से यूनिट वाइज ही करने होते हैं, दो यूनिट में से प्रत्येक यूनिट में से एक एक की को चुन के आपको करना होता था। तो सी बी यू का मैं बताने जा रही हूँ, बच्चे ये मत सोचना कि यही पैटर्न आपके एम डी यू में मिलेगा या आपके के यू में मिलेगा या सी डी यू में मिलेगा। वो चीज़ आपको पूछनी है, कन्फर्म करनी है आपके टीचर से, आपके प्रोफेसर से कन्फर्म कर लेना वो चीज़। बाकी एटी परसेंट थोड़ा सा होता है लगभग, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे आपके कब एग्ज़ाम है कब नहीं है, उस टाइम की क्या सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग। जैसे अभी सी बी यू के अभी अट्ठाईस से स्टार्ट हो जाएंगे, एक मार्च से स्टार्ट हो गए हैं एग्ज़ाम। तो कंफ्यूज थे बच्चे, इसलिए मैंने ये वीडियो बना दी। तो वीडियो में अपन देखते हैं किस टाइप का पैटर्न आएगा। ये देखो कोई भी आपका B.A है, B.Sc है, M.A है, सबके चार यूनिट होती हैं, तो चारों यूनिट में से प्रत्येक में दो दो क्वेश्चन आते थे पहले, और दोनों क्वेश्चन में से कोई एक करना होता था, तो यानी चारों यूनिट में से एक एक क्वेश्चन करना होता था आपको, और एक छोटा क्वेश्चन होता था वो कंपलसरी होता है कि वो तो करना ही करना है। तो अब अपन बात करें आप चाहे आप हिस्ट्री का उठा लो, पॉलिटिकल का उठा लो, Geography का उठा लो, इंग्लिश का उठा लो, कोई भी उठा लो आप, तो सब में यही है सारी की सारी चीज़ें। तो सबसे मेन जो आपकी चीज़ थी वो आपकी खुशखबरी है एक तरह से, ये लगा लो कि आपकी, आपका सिलेबस ही आधा हो गया, तो आपको चांस मिल रहा है अब की बार भी कि आप कोई भी आपके क्वेश्चन आएंगे, जो टेन क्वेश्चन है उसमें से कोई भी पाँच, यानी आप फर्स्ट यूनिट और सेकंड यूनिट भी याद करोगे तो उसमें से भी आप कर सकते हो, रिकवरी कर सकते हो, क्योंकि दो आप फर्स्ट में से कर सकते हो, दो सेकंड में से कर सकते हो, अगर अच्छे से आपने तैयारी कर रखी है तो। जैसे अपनी यूनिट है अभी, तो ये देखो ये है आपकी सेक्शन फर्स्ट यूनिट है, ठीक है। तो फर्स्ट यूनिट के ये लेसन है, इनमें से आपके कोई दो क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। और ये आपकी है सेकंड यूनिट, तो सेकंड यूनिट में से भी आपके क्या होंगे, कोई दो क्वेश्चन आएंगे। तो आपके टोटल दस क्वेश्चन होते हैं, तो उसमें से कोई भी पाँच कर लो, तो पाँच यानी देखो दो इसमें से आ गए, फर्स्ट यूनिट में से आ गए, और दो आपके सेकंड में से आगे, चार तो ये हो गए। और पांचवा क्वेश्चन तो एक कंपलसरी होता ही है, वो शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, उसमें आठ क्वेश्चन आएंगे आपके शॉर्ट में, तो उसमें से कोई भी छः करने हैं, दो दो नंबर के होते हैं, वो कोई भी छः करने हैं आपको, वो कंपलसरी होता है। बाकी देखो इसके अंदर अब आपका क्या सॉल्यूशन हो गया, यानी आपने अगर या तो तीसरी और चौथी यूनिट कर लो या आप फर्स्ट और सेकंड कर लो। ये आपकी जैसे, जैसे देखो ये बिल्कुल छोटी है आपकी, जो आपका ये तीसरी यूनिट देखो नीचे, ये, ये आपकी तीसरी यूनिट है, ठीक है। तो तीसरी जो आपकी यूनिट है इसके अंदर कम लेसन है, और आपकी जो चौथी ये यूनिट है, ये देखो ये आपकी चौथी यूनिट है, इसमें आपके बिल्कुल ही तीन है। ये आपकी तीसरी यूनिट है और ये आपकी क्या है, चौथी यूनिट है, ठीक है। और इसमें भी <clears throat> जो सी बी एल यू के बच्चे हैं तो इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देख लेना। इस वीडियो में मैंने <clears throat> ये बता रखा है, देखो सिलेबस चेंज हुआ है सी बी एल यू का, ठीक है। तो उसमें जो क्वेश्चन, जो आपका लेसन नहीं आ रखा उसमें मैंने ये सारी चीज़ें बता रखी हैं। देखो ये लेसन नहीं आ रखा है आपका, ये क्रॉस है, यानी ये उस सिलेबस में नहीं है, तो ये बच्चे ना करें, ये आएगा ही नहीं। बाकी जो खनिज वाला है ये इसमें मैंने बता रखा कि खनिज है तो ऊर्जा के संसाधन में इसमें सिर्फ ये ही हैं। देखो कोयला है, पेट्रोलियम, जल विद्युत और परमाणु, यानी और भी सारे थे लेकिन उनको छोड़ दिया गया। सी बी एल यू ने सिर्फ ये और ये करे हैं। तो ये एक आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि कौन सा आपने याद करना, कौन सा नहीं। कभी आपके सिलेबस में हो ही ना वो याद कर लो आप। जो भारतीय कृषि की समस्याएं थी तो समस्याओं के साथ इन्होंने एक चीज़ और जोड़ दी, इसकी विशेषताएं, समस्याएं हम विशेषताएं जोड़ दी। ये आपका चेंज हुआ है। और जो आपका ये आपका डी सेक्शन डी है आपका जो यानी फोर्थ जो यूनिट है, इसमें जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है इसको हटा दिया गया है। बाकी के आपके एमडीयू में ऐसा कुछ नहीं है, कोई भी सिलेबस चेंज नहीं हुआ है, एज it is पहले वाला ही है। ठीक है, कभी एमडीयू वाले बच्चे भी सोचे कि हमारा सिलेबस चेंज हो गया, उनका सिलेबस चेंज नहीं हुआ है। और इधर ये देखो, इसमें जो आपकी फर्स्ट यूनिट है, फर्स्ट यूनिट में आपका जो लास्ट वाला है प्राकृतिक संकट और आपदाएं, ये आपका सिलेबस में नहीं है। और आपकी जो यूनिट सी है, इसमें देखो जो भूमि संसाधन है ये भी आपके नहीं है, और सिंचाई है ये भी आपके नहीं है, ये आपके सिलेबस में नहीं है। यानी पहले ये सारी चीज़ें सिलेबस में थी, अभी सिलेबस इसी साल से चेंज किया है सीबीएलयू ने, अपनी जो भिवानी यूनिवर्सिटी आपकी चौधरी बंसीलाल, उसने चेंज किया है। और उसके अकॉर्डिंग मैं ये सारी चीज़ें बता रही हूँ आप लोगों को। तो ये देखो सारे बच्चे थोड़ा सा ध्यान देना भाई, बहुत मुश्किल हो जाता है अगर कोई बच्चा पूरी वीडियो नहीं सुनता है और वो सोचता है वो कोई भी पांच क्वेश्चन करने हर बाई चांस एक परसेंट अगर एमडीयू ने ऐसा नहीं कर रखा होगा तो उसके कितना लॉस हो जाएगा, वो हाफ यूनिट करके ले जाएगा, यानी दो यूनिट करेगा और दो नहीं करेगा तो वो तो पास भी नहीं होएगा। तो वो बच्चे ध्यान दे भाई, अपना कन्फर्म कर लें अपने टीचर से या प्रोफेसर से, आप कन्फर्म करके तभी करें। ये जो मैं चीज़ें आपको बता रही हूँ ये खाली किस चीज़ किसकी बता रही हूँ मैं, आपके सी बी एल यू की बात कर रही हूँ। और ये सारी चीज़ें जो मैंने लिख रखी है ना एक्स्ट्रा पेन से, ये इसीलिए कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं जो नए सिलेबस के अकॉर्डिंग क्या क्या है वो सारी चीज़ें हैं। तो ये आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, उसमें देख भी सकते हो, मिला भी सकते हो। तो इसमें आपकी दोनों तीनों सॉल्यूशन हो गए। एक तो आपका सिलेबस क्या है नए के अकॉर्डिंग, दूसरा आपका जो exam question pattern कैसा है वो कैसा आएगा। तो आप कोई भी दो यूनिट या आप तीन और चार यूनिट भी कर सकते हो। अगर आपको फर्स्ट सेकंड यूनिट थोड़ी हार्ड लगती है ना तो आप क्या कर सकते हो, देखो आपका सेक्शन डी में तो खाली दो ही लेसन है, तो इनको बहुत आराम से आप अच्छे से इजीली याद कर सकते हो और दोनों में से दो ही क्वेश्चन आ जाएंगे दोनों लेसन में से। तो दोनों लेसन आपको डी सेक्शन में दो लेसन करने की ज़रूरत पड़ी। और आपके सी में क्या देखो, सी में कौन सा है, हरित क्रांति वाला है, भारतीय कृषि की समस्याएं हैं, और जो आपकी खनिज की जगह क्या है, ऊर्जा के संसाधन बताए थे, इसमें कोयला, पेट्रोलियम, जल विद्युत और परमाणु, ये चार क्वेश्चन बनते हैं। तो इसमें से मैंने आपकी वीडियो भी डाल रखी है जो थोड़े से इंपॉर्टेंट बता रखे हैं। तो इसमें कोयला, पेट्रोलियम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी आ सकते हैं आपके जल विद्युत और परमाणु ऊर्जा वाले भी। तो इसमें आपका एक तो ये लेसन नंबर सोलह इंपॉर्टेंट है, दूसरा हरित क्रांति पर आ सकता है आपका।
और भारत की कृषि इसमें नया जो जोड़ा है, विशेषताएं जोड़ा है, ये भी आ सकता है। तो ये तीन लेसन यानी आप पांच, ये पा, पांच लेसन हैं, पांच लेसन किसके हैं, खाली मैं सीबीएलयू की बात कर रही हूँ, औरों में तो ये ऐड हैं, दूसरे भी लेसन ऐड हैं, ठीक है। तो सीबीएलयू में देखो ये पांच लेसन है, ये आपने अच्छे से याद कर लिए, बिल्कुल एक एक चीज़ अच्छे से याद कर ली, तो इसमें से भी आप चारों क्वेश्चन लिख सकते हो अच्छे से। और अगर जिस बच्चे का पहले वाला अगर आपका फर्स्ट यूनिट और सेकंड यूनिट अच्छे से है, तो देखो सेकंड यूनिट में ओनली कितने हैं, सेकंड में भी तीन ही है, तो तीन में से आपका सीबीएलयू में मानव बस्ती वाला नहीं है, खाली आठ और नौ का लेसन है, ये भी हटा दिया गया था मानव बस्ती वाला आपका। तो इसमें एक तो जनसंख्या वाले पे भी आएगा ही आएगा और प्रवास वाले पे भी आएगा ही आएगा। आप ये भी कर सकते हो, बी सेक्शन और डी सेक्शन भी ले सकते हो। बी सेक्शन में आप जनसंख्या वाला कर सकते हो वितरण, ये थोड़ा सा हार्ड लगता है बच्चों को क्योंकि इसमें डेटा बहुत सारे हैं, लिंग अनुपात के डेटा हैं, जनसंख्या डेटा, बहुत सारे डेटा हैं, तो ये ना करके आप चॉइस कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। तो मेरे को ये बताना था आपका एग्जाम पैटर्न किस टाइप का है, तो ये कन्फ्यूजन ना हो, अपने हिसाब से तैयारी करें। Okay, thank you.